गाइस आज वीडियो में आप रिव्यू करने वाले हैं skinbrite cream का। इस वीडियो में आपको बताऊंगा इस क्रीम को यूज़ करने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं और आपको इस क्रीम को कब और किस तरीके से लगानी चाहिए। आज इस क्रीम के बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए गाइस बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस आप देख सकते हैं मेरे पास आज skinbrite cream है और सबसे पहले हम इस क्रीम के प्राइस और क्वांटिटी की बात कर लेते हैं। तो मेरे पास 15 ग्राम का पैक है और इसका प्राइस है 148 रुपीज़, लेकिन गाइस मुझे मेडिकल स्टोर से 120 रुपीज़ की मिली है। बात करें इस क्रीम के इंग्रेडिएंट्स की तो इस क्रीम में 3 मेडिसिन का यूज़ किया जाता है, हाइड्रोक्विनोन, ट्रेटिनोइन एंड मोमेटासोन। अब बात कर लेते हैं कि आपको इस क्रीम को किस प्रॉब्लम के लिए यूज़ में लेनी चाहिए। सो गाइस आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, अगर आपके फेस पे झाइयाँ, melasma, pigmentation, डार्क स्पॉट या सनबर्न जैसी प्रॉब्लम है तो इन सभी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए ये क्रीम आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है। गाइस क्या होता है कि अगर हमारे फेस पे इनमें से कोई भी प्रॉब्लम होती है जैसे कि झाइयाँ, melasma, pigmentation, सनबर्न, तो इससे क्या होता है कि हमारा चेहरा काफ़ी ज़्यादा सांवला नज़र आने लगता है। तो इस क्रीम को यूज़ करने का यही बेनिफिट है। ये क्रीम इन सभी प्रॉब्लम को हमारे फेस से ख़त्म करती है और हमारे फेस को थोड़ा फेयर भी करने वाली है। लेकिन गाइस मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि ये क्रीम आपके चेहरे को बहुत ज़्यादा गोरा बना देगी, लेकिन गाइस जब आपके फेस से झाइयाँ, melasma, pigmentation जैसी प्रॉब्लम ठीक हो जाती है तो सिंपल सी बात है आपका चेहरा थोड़ा गोरा भी नज़र आने लगेगा और पहले से काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी नज़र आने लगेगा। लेकिन गाइस क्या होता है कि बहुत से लोग इस क्रीम को as a fairness cream use करते हैं और सोचते हैं कि ये क्रीम हमारे चेहरे को बहुत ज़्यादा गोरा बना देगी। सो गाइस मैं आपको बता दूं कि आपने ऐसा कुछ भी नहीं करना है। आपने इस क्रीम को as a fairness cream बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी है, क्योंकि इस क्रीम के जितने बेनिफिट होते हैं इस क्रीम के उतने ही साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। गाइस अब बात कर लेते हैं इस क्रीम को यूज़ करने के सही तरीके के बारे में। सो गाइस मैं आपको बता दूं कि आपने इस क्रीम को केवल रात में यूज़ करना है, दिन में बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। रात में सोने से पहले आपने अपने फेस को नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है और इस क्रीम को केवल वहीं पे लगानी है जहाँ पे आपको प्रॉब्लम है। और अगर आपके पूरे फेस पे प्रॉब्लम है तो आप इस क्रीम को अपने पूरे फेस पे भी लगा सकते हो। और फिर सुबह उठकर आपने अपने फेस को नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है और आपको इस क्रीम का 15 से 20 दिनों के बाद रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। और जैसे ही आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए वैसे ही आपने इस क्रीम को लगानी बंद कर देनी है। इस क्रीम को ज़्यादा लंबे समय तक यूज़ नहीं करना है। और गाइस मैं आपको एक बात और बता दूं, आपने इस क्रीम को दिन में बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी है और ना ही आपने इस क्रीम को लगाने के बाद सनलाइट में जाना है, नहीं तो आपको इस क्रीम के काफ़ी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। और गाइस लास्ट में आपको यही सजेशन दूंगा कि आपको इस क्रीम को डॉक्टर की एडवाइस लेने के बाद ही यूज़ करनी चाहिए, या जिस भी मेडिकल स्टोर से आप इस क्रीम को बाई करते हो वहीं से आपने इस क्रीम के बारे में पूरी जानकारी ले लेनी है, उसके बाद ही आपने इस क्रीम को यूज़ करना है। सो गाइस यही था इस skinbrite cream का रिव्यू। गाइस वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।